आ गए फ्रेंड्स, हम आज कुछ रेसिपी लेके, वो भी हम थोड़ा अपना तरफ़ से कुछ कोशिश किए हैं कुछ अलग बनाने का, तो आप लोग भी देखते रहिए हम क्या कैसे बनाते हैं।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to my another vlog. आज का वीडियो हम यहीं से शुरू करते हैं। और आज हम उठ गए बहुत ही सुबह सुबह, साढ़े छः बजे करीब उठ गए हैं और मेरा बेटा को रेडी कर दिए, स्कूल जाने के लिए तैयार हो रहा है। तो आज का वीडियो यहीं से हम शुरू किए हैं, तो देखिए।
तो यहाँ पे इसको हम रेडी कर दे रहे हैं। बहुत ही सुबह सुबह उठ गए, साढ़े पाँच बजे करीब उठे हैं। उठ के सब टिफिन उफिन बनाना, रेडी करना, खिलाना, टाइम तो लगता ही है, इसीलिए बहुत जल्दी उठना पड़ता है सुबह में। तो इसको हम रेडी कर दिए, उसके बाद इसको हम खाना दे दिए, खा के जाएगा। तो ये दूध में कंप्लेन दे दिए, दूध और रोटी खा के चल जाएगा।
हम लोग आ गए हैं अभी बाहर में, अभी गाड़ी का इंतज़ार कर रही है, इधर से गाड़ी आएगी, ये भी रेडी है। और बाहर में थोड़ा सा ठंडा है, इसीलिए स्वेटर वेटर पहन लिए हैं। और देखिए इधर मेरा पीछे साइड कैमरा का ऑफ साइड मार्ट है, सबको आ गया है अभी मॉर्निंग वॉक करने के लिए। देखिए यहाँ पे सब कोई उधर मॉर्निंग वॉक कर रहा है, यहाँ से अच्छा से दिखाई नहीं दे रहा है फिर भी। तो फाइनली गाड़ी आ गया, स्कूल चल गया। अभी हम हम भी जा रहे हैं घर में, उसके बाद हम कुछ कुछ करेंगे और ये सब कुछ हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए घर चलते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम कंटिन्यू वीडियो नहीं बना पाए हैं, अभी हम कंटिन्यू करने का कोशिश कर रहे हैं। तो अभी हम खाना वाना बनाएँगे, तो क्या क्या आज मेरा घर में बन रहा है वो सब कुछ भी हम आप लोग के साथ शेयर कर लेते हैं। अरे दोनों बंदर तो हमेशा रहता है डिस्टर्ब करने के लिए, कुछ काम धाम का नहीं है, सिर्फ हमेशा डिस्टर्ब करने के लिए आ जाता है। अरे पोचा है, ये दांत सब कैसे गिरा, गिरा है, ये दांत सब क्या है?
ई कर ई ई ई।
हाँ ये देखिए इसका दांत सड़ गया है। ये गधा है, गधा है तुम? हाँ तुम ये मंकी है, बोल रहा मंकी है, तुम क्या है?
ये मंकी है। मंकी बच्चा है।
मंकी बच्चा है। अच्छा चलिए फ्रेंड्स, आज क्या क्या बनता है, मेरा बन रहा है आज मेरा घर में, वो सब दिखा देते हैं। कुछ स्पेशल कुछ बना रहे हैं और मटर का थोड़ा अलग ही ट्राई करेंगे, हरा matar ki sabji. तो कैसे बनाते हैं वो भी आप लोग देखते रहिए, वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। थोड़ा सा कुछ न्यू ट्राई करेंगे, देखते हैं कैसा होता है, कैसा बनता है, खा के भी आप लोग को बताएँगे कैसा बना है।
क्या कर रहे
तो यहाँ पे हम ले लिए हैं सहजन का डांठा, आलू, यहाँ पे है फूल गोभी, यहाँ पे है पोस्तु, यहाँ पे है मटर, हरा मटर को हम रखे हैं, इसको धोए हैं, इसको पीसेंगे। और यहाँ पे है अदरक, लहसुन और प्याज छील के रखे हैं।
और प्याज और ये टमाटर है।
यहाँ पे है टोमेटो, दाल मेरा बन चुका है, दाल भात हो चुका है। अभी ये सब का बनाएँगे। तो चलिए आप लोग देखते रहिए, मेरा वीडियो में आप लोग कंटिन्यू बने रहिए।
स्वादिष्ट।
सबसे पहले हम मसाला वसाला रेडी कर लेंगे। तो चलिए हम मसाला पीसेंगे, हम मिक्सी में नहीं पीसेंगे, हम चील में पीसेंगे। चलिए ये सब मसाला को सबसे पहले हम रेडी कर लेते हैं। तो अभी हम मसाला पीस लेंगे। सिलट में हम मसाला पीसेंगे क्योंकि पोस्त वोस्त तो सब तो मिक्सी में पिसाता नहीं है, इसीलिए हम सिलट में पीसने आ गए। और ऐसे भी हम ज्यादा सिलट में पीसते हैं, मिक्सी में उतना पीसते नहीं है। तो यहाँ पे पोस्तों की दाना सबसे पहले पीस लेंगे। आप लोग कौन कौन ऐसे ही पीसते हैं सिलट में, जरूर कमेंट करके बताइए। और इस सिलट में पीसने से सब्जी भी बहुत टेस्टी बनता है, इसीलिए तो पोस्तों का दाना मेरा पीसना हो ही गया है। इसको ज़्यादा नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा करके पीसेंगे। तो ये मेरा पीसना हो गया, अभी इसको हम उठा लेंगे। उठाने के बाद हम एक ही साथ लेके रखे हैं अदरक, लहसुन और प्याज, ये सबको भी पीस लेंगे। और इसमें चाहे तो आप लोग मिर्ची भी दे सकते हैं, यहाँ पे हम मिर्ची नहीं दिए हैं। तो आप लोग अपना पसंद से जैसे झाल खाते हैं वैसे ही झाल भी दे, दे सकते हैं। हम कुछ अलग ट्राई कर रहे हैं और आप लोग देखिए, हम तो खा लिए हैं, उसके बाद हम वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं। और ये सब देखिए मेरा पीछे का बैकग्राउंड है। तो ये भी मेरा मसाला पीसना हो गया है, इस भी उठा लेंगे।
तो मसाला मेरा रेडी। अभी हम बनाने जाएँगे। तो बनाने के लिए हम सबसे पहले देखिए कढ़ाई ले लिए हैं, कढ़ाई गैस जला दिए। अभी हम बनाएँगे।
कढ़ाई में हम दे दिए सरसों की तेल। तो सबसे पहले हम सहजन की डांठा बनाएँगे। इसमें दे दिए प्याज और उसके बाद हम दे देंगे धोया हुआ सहजन की डांठा और आलू। आप लोग कौन कैसे बनाते हैं सहजन की डांठा वो भी बताइएगा। अभी सहजन की डांठा का एक सीजन है, हर घर में तो बनता ही है। तो मेरा घर में इस तरह से आज बना रहे हैं, आप लोग कैसे बनाते हैं वो भी कमेंट करके बताइए। यहाँ पे हम दे दिए स्वाद अनुसार नमक। देखिए इसको हम अच्छा से फ्राई कर लेंगे।
मेरा सहजन का डांठा फ्राई हो रहा है, तब तक हम और एक रेडी कर लेते हैं मटर छीमी को। अभी हम पीस लेंगे। तो चलिए,
तो जब तक मेरा सहजन के डांठा फ्राई हो रहा तब तक हम ये मटर को रेडी कर लेंगे। तो मटर हम पहले से धो के रखे थे, वो पानी से निकाल के इसमें दे देंगे, मिक्सी में दे के इसको हम पीस लेंगे। तो देखिए हम मिक्सी में दे दिए, अभी इसको हम पीस लेंगे, थोड़ा सा दरदरा करके पीसेंगे। तो मेरा पीसा पीसना भी उधर हो गया है। और इधर देखिए इसको थोड़ा सा चला दिए हैं, ढक दिए। तो देखिए मेरा पीसना हो गया, अभी इसको हम निकाल लेंगे।
अच्छा से। देखिए पीसने का टाइम लेकिन हम पानी नहीं दिए थे, पानी मत दीजिएगा, नहीं तो अच्छा नहीं होगा, ये गीला हो जाएगा। और इसमें हम दिखा नहीं पाए हैं, हम को मतलब वीडियो सोचे थे वीडियो बन रहा है, लेकिन कैमरा ऑन ही नहीं किए थे। इसमें हम दे दिए हैं चावल की आटा, बेसन और नमक, हल्दी और जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक देके इसको हम थोड़ा सा एक साथ मिला लिए। उसके बाद हम धीरे धीरे इसमें दे रहे हैं हम प्याज, बारीक कटा हुआ प्याज दे रहे हैं। इसमें चाहे तो आप लोग झाल पसंद होगा तो यहाँ पे मिर्ची भी काट के दे सकते हैं। देखिए इसको हम छोड़ देंगे कुछ देर के लिए, तब तक मेरा उधर सब्जी भी बन बन जाएगा, इसीलिए ऐसे इसको छोड़ देंगे। अभी देखिए ये सहजन की डांठा भी मेरा फ्राई हो गया है, तो इसमें अभी हम दे देंगे हल्दी पाउडर। थोड़ा सा चला लिए, चलाने के बाद इसमें अभी हम दे देंगे एक एक करके मसाला हम दे देंगे। दे दिए हल्दी पाउडर। उसके बाद इसमें दे रहे हैं अदरक, लहसुन और प्याज की पेस्ट। देखिए थोड़ा सा चला लेंगे, नहीं तो जल जाएगा मसाला मेरा। उसके बाद हम दे दिए पोस्तो। पोस्तो जो पीस के रखे थे वही पोस्तो हम दे दिए। पोस्तो देखिए कौन कौन किसका किसका घर में सजन की डांठा बनता है, जरूर कमेंट करके बताइए। पोस्तो देखिए बनाने से बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तो इसको ढक के थोड़ा देर हम फ्राई कर लिए। तो इधर मेरा सहजन की डांठा भी बॉयल हो गया है और आलू भी। तो उसके बाद सब कुछ बॉयल हो गया, इसीलिए हम थोड़ा सा पानी देंगे और ज़्यादा पानी नहीं देंगे। पानी देके एक दो मिनट जैसे इसको कुक करेंगे, बस हो जाएगा, मेरा रेडी हो जाएगा। ये पोस्तो देखिए सहजन की डांठा, लाउ की डांठा, ये सब बहुत ही अच्छा लगता है। और जो नहीं बनाए हैं एक बार बना के जरूर ट्राई कर सकते हैं। इसको अभी हम ढाके नहीं है, ऐसे थोड़ा सा उबाल लिए हैं। तो देखिए ऐसे रखेंगे ग्रेवी जैसा ही। तो इसको अभी हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम मटर जो हम आज अपना पसंद से, हम अपना मन से जो रेडी कर रहे हैं, मतलब बना रहे हैं, वो ट्राई कर रहे हैं। तो जो मटर हम पीस के जो करके रखे थे, इसको अभी हम दे दे रहे हैं फ्राई करने के लिए। यहाँ पे हम दिए हैं रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल में इसको छोटा छोटा में ऐसे करके फ्राई कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छा से फ्राई हो रहा है। इसको हम अच्छा से फ्राई कर लेंगे। जैसे एक साइड हो, हो जाएगा, इसे दूसरा साइड भी ऐसे हम फ्राई कर लेंगे। इसको निकाल लेंगे। निकाल के हम सारा मटर को ऐसे फ्राई कर लेंगे। पता नहीं खाने में कैसा लगेगा, खाए तो हैं, उसके बाद ही हम वॉइस दे रहे हैं, एडिटिंग कर रहे हैं। खाने में बहुत ही अच्छा लगा था और टेस्टी भी लगा था। तो ये जो हम बना रहे हैं, बनाते बनाते ही तो मेरा खत्म हो जा रहा है। ऐसे भी फ्राई करके खाने से बहुत ही कुरकुरा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम चावल का आटा दिए हैं, इसीलिए और ज्यादा क्रिस्पी हुआ है। ऐसे ही बन भी रहा है, मेरा खाना भी हो रहा है, आधा तो ऐसे ही खत्म हो जा रहा है। पता नहीं सब्जी कितना बना पाएंगे वो भी नहीं बता सकते हैं। देखिए ये भी हो गया मेरा, इसको भी अभी हम निकाल देंगे।
आप लोग भी ऐसे घर में ट्राई कीजिए। अभी मटर का सीजन है, मार्केट में मटर भी सस्ता है, अभी ऐसे लाइए बनाइए, शाम में चाय के साथ भी अच्छा लगेगा। तो देखिए सब मेरा फ्राई हो गया। अभी इस तेल थोड़ा सा मेरा बच गया, उसी तेल में अभी हम दे दिए हैं गोभी। गोभी को भी उसी तेल में फ्राई कर लेंगे। स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक देके इसको गोभी को हम फ्राई कर लेंगे। वही तेल में हो गया है, गोभी भी मेरा फ्राई हो गया। इसको भी अभी हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद उसके बाद इसको हम बनाएंगे। आधा मेरा मटर का जो पकौड़ा बना के रखे थे खत्म ही हो गया। इसमें हम दे दिए थोड़ा सा सरसों की तेल। उसके बाद इसमें दे देंगे प्याज, थोड़ा सा प्याज देंगे। बनाना बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान, मतलब झटपट बन जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तामझाम भी नहीं करना है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगा है। क्योंकि हम एडिटिंग करने के बाद हम वॉइस दे रहे हैं, इसीलिए हम बोल पा रहे हैं, क्योंकि ये भी हम फर्स्ट टाइम बनाए हैं। आप लोग भी ऐसे ट्राई कीजिए। दे दिए हैं जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और दे दिए था अदरक, लहसुन और प्याज की पेस्ट जो पेस्ट करके पीस पीस करके रखे थे वो सब दे के मसाला को अच्छा से फ्राई कर लेंगे। जैसे मसाला फ्राई हो जाएगा इसमें हम दे दिए टोमेटो। टोमेटो को अच्छा से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो टोमेटो के लिए हम थोड़ा सा और पान, पानी नहीं सॉरी नमक देंगे। तो उसके बाद हम दे दिए फूल गोभी, दे के अच्छा से सबको फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा से हम फ्राई कर लिए हैं। और इसमें हम दे दे रहे हैं थोड़ा सा पानी। सब कुछ मेरा बॉयल किया हुआ है। पानी दे के उसके बाद जो मटर का पकौड़ा बना के रखे थे वो इसमें दे देंगे। देखिए कितना कम हो गया, फिर भी मेरा बेटा बोल रहा है दो चार ठो ऐसे रख दीजिए, तो इसीलिए दो चार ठो ऐसे रख दिए। उसके बाद इसको उबाल लेंगे। उबाल के उसके बाद मेरा रेडी हो जाएगा स्पेशल डिश। ये मेरा आज का स्पेशल डिश देखिए रेडी। इसको अभी हम उतार लेते हैं।
तो फाइनली मेरा सब खाना वाना बनाना कंप्लीट। अभी तक नहाए भी नहीं है और बाकी कुछ भी काम बाकी है, झाड़ू पोछा, मैं झाड़ू कर ली, अभी पोछा लगाना है, उसके बाद नहाना है, उसके बाद किचन साफ करना है, सब कुछ साफ उफ करके नहा वहा के उसके बाद हम आप लोग के साथ मिलते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली नहा वहा के रेडी है, अभी खाना खाना है। तो सब्जी सब बनाए हैं, खा के तो आप लोग को रिव्यू देना है कैसा बना है। तो चलिए देखिए हम खाना निकाल रहे हैं और खा के बताते हैं कैसा लगा है। ये है खाना, हम लोग दोनों माँ बेटा के निकाल लिए हैं। अभी हम ले लेंगे दाल। चलिए हम दाल ले लेते हैं। ये तो भात में लेगा, इसको भात में दाल दे देते हैं। अभी हम दाल निकाल लिए हैं। अभी ये है मेरा सजना डांठा की सब्जी।
ये हम ले लिए इसमें। और ये है आज का new dish,
Special recipe.
Special recipe. तो खा के बताएँगे कैसा बना है। तो सबसे पहले हम इसी के साथ खाएँगे, भात को ऊपर ले लिए। तो चलिए खा के बताते हैं, उसके बाद बताते हैं। तो सबसे पहले हम खा लेंगे मटर का कोफ्ता।
कोफ्ता।
बहुत ही अच्छा बना है। तो फ्रेंड्स, खाने में तो बहुत ही अच्छा बना है, आप लोग भी ऐसे ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगा है। और कैसा लगा है आप लोग भी ज़रूर बताइए। अभी हम थोड़ा सा खाएँगे सोजना की डांठा, ये देखिए, देखिए डांठा खा लेते हैं, बहुत अच्छा बना है। ऐसे आप लोग भी बनाइए, उसके बाद बोलिएगा कमेंट करके, और आप लोग भी कैसे बनाते हैं वो भी कमेंट करके बताइए, ठीक है। तो चलिए खा लेते हैं, उसके बाद हम आप लोग के साथ मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, हम और वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाए, हम आए हैं अभी शाम में, तो खाना वाना खा के थोड़ा सा रेस्ट कर लिए और कुछ काम था वही सब कर लिए, नहीं आ पाए, वीडियो कंटिन्यू नहीं बना पाए। तो अभी आ गए हम आप लोग के साथ बात करने के लिए। तो मेरा सब वीडियो कैसा लगा है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए। पता नहीं कैसा लगा है, शायद अच्छा ही लगा होगा। और अच्छा लगा है तो शेयर कर दीजिए, कमेंट करके बताइए और एक ठो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप लोग का सपोर्ट मेरा बहुत ही ज़रूरी है। आप लोग का सपोर्ट बिना मेरा आगे जाना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए थोड़ा सा सपोर्ट और प्यार दे दीजिए, हम जैसे आगे जा पाए। आगे जाने का आप लोग मदद कीजिए आगे जाने के लिए, बिना सपोर्ट का हम आगे नहीं जा पाएँगे, इसीलिए आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे मिलेंगे वीडियो आगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे दूसरा कोई वीडियो के साथ। तो अभी तो रात हो गया है, तो आज के लिए तब तक गुड नाइट, फिर मिलेंगे कल कोई वीडियो के साथ। बाय।